दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज फटाफट जीके में हम देखने वाले हैं टॉप 27 ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि परीक्षाओं में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, फटाफट जीके की video only top study YouTube channel पर रात में 9 बजे रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को जरूर देख लिया करें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, पीर पंजाल Railway सुरंग किस राज्य में स्थित है? आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए अब कमेंट बॉक्स में कि सही आंसर क्या रहेगा। देखिए, पीर पंजाल Railway सुरंग मेरे प्यारे दोस्तों कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में, यानी कि राइट आंसर डी रहेगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, मछलियों के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, मछलियों के मछलियों के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो राइट आंसर इज बिल्कुल सही है, दो कक्ष होते हैं। अच्छा, मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। सभी से क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं, ठीक है, बहुत इजी है मुझे पता है, बट फिर भी देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जो इसका भी आंसर गलत कर पाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, उस धातु का नाम बताइए जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। तो कौन सी धातु है दोस्तों जिसको चाकू से काटा जा सकता है? बहुत फेमस क्वेश्चन है ये Railway का। तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही, सोडियम। सोडियम को दोस्तों चाकू से काटा जा सकता है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा तीसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी कि बीएसई किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो मेरे प्यारे दोस्तों, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो राइट आंसर इज 1875 में। डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, राम सेतु निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो राम सेतु मेरे प्यारे दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पाक जलडमरू मध्य, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। अच्छा, ये भी पूछा जाता है कि पाक जलडमरू मध्य किन दो देशों के बीच स्थित है? तो पाक समझ के दोस्तों आप पाकिस्तान मत समझना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यही गलती करते हैं। ये श्रीलंका और भारत के बीच में है, ठीक है। पाक जलडमरू मध्य कहाँ पर है? श्रीलंका और भारत के बीच में।
देखिए 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF में आपको सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की PDF मिल जाती है। इसमें Current Affairs 2023 और 2022 दोनों मिलती है और पाँच सौ रुपये की PDF डेढ़ सौ रुपये में अभी भी आपको मिल रही है। ये 15 अगस्त का ऑफर दोस्तों अभी दो दिन के लिए और बढ़ा दिया गया है, यानी कि अगर आज इस PDF को आप लेते हैं तो डेढ़ सौ रुपये में मिल जाएगी और अगर आप इस PDF को कल लेना चाहेंगे तो ये दो सौ रुपये में मिलेगी। तो ये ऑफ़र अब आपके लिए सिर्फ आज लास्ट डे है, आज के लिए बचा है, फिर इसका ये ऑफ़र रिपीट नहीं होगा। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है, इस पर भी मैसेज कर सकते हैं। मैसेज सिर्फ एक ही करना है कि मास्टर PDF का लिंक भेजिए, कोई हाय हेलो कुछ नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया गया है, उस पर भी क्लिक करके आप पेमेंट कर पाएंगे। छठा क्वेश्चन है, सिनेमा के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए प्रतिवर्ष एकेडमी अवार्ड यानी कि ऑस्कर का आयोजन किस देश में होता है? और व्हाट्सअप नंबर हमारा यहाँ पर हर एक स्लाइड में लिखा हुआ मिलेगा। जल्दी आंसर बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का। तो देखिए ऑस्कर का जो आयोजन होता है दोस्तों वो होता है अमेरिका में। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है भाई। देखिए सातवां क्वेश्चन है, पानी को ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? पानी को दोस्तों ब्लीचिंग पाउडर में मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? तो राइट आंसर इज क्लोरीन निकलती है दोस्तों। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, ये आपको याद रखना है। देखिए आठवां क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती निम्नलिखित में से किस मिशन के संस्थापक थे? दोस्तों दयानंद सरस्वती निम्नलिखित में से किस मिशन के संस्थापक थे? तो राइट आंसर इज बिल्कुल सही है, आर्य समाज के, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, ये भी आपको याद रखना है। देखिए नौवां क्वेश्चन है, सप्तवर्षीय युद्ध किन देशों के बीच लड़ा गया था? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, ये लड़ा गया था दोस्तों इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा भाई, ये आपको याद रखना है। देखिए सत्यव्रत कादियान निम्न में से किस खेल से संबंधित है? और सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक करते जाइए, शेयर भी करते रहना अपने दोस्तों के साथ में। और प्यारे दोस्तों Fatafat GK की सारी वीडियोस देखने के लिए आप लोग सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर Only Top Study Fatafat GK Playlist। क्या सर्च करेंगे? Only Top Study Fatafat GK Playlist, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया होगा प्लेलिस्ट का, वहां से भी देख सकते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कुश्ती, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा कब की गई थी?
अंतरिम सरकार के गठन की घोषणा मेरे प्यारे दोस्तों 24 अगस्त 1946 में की गई थी। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, ये आपको याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन है, भारत के किस क्षेत्र में सद, सर्वाधिक दैनिक ता, तापांतर पाया जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा मरुस्थलीय क्षेत्र में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। तेरहवां क्वेश्चन है, अनुच्छेद चौवन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? मेरे प्यारे दोस्तों अनुच्छेद चौवन का संबंध इनमें से किससे है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन से, यानी कि तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ केंद्रक में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर रहेगा प्रोटीन, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, किस संवैधानिक कानून के माध्यम से भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र राष्ट्रों में विभाजित किए गए थे? तो किस संवैधानिक कानून के माध्यम से भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र राष्ट्रों में विभाजित किए गए थे? राइट आंसर इज भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, यानी कि राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, ये आपको याद रखना है भाई। सोलहवां क्वेश्चन है, संवेग को किसके गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा द्रव्यमान और वेग, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी याद रखना है भाई। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? दोस्तों निम्न, निम्न में से किस तत्व का सर्वाधिक समस्थानिक होता है? तो राइट आंसर इज पोलेनियम का, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर रहेगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अठारहवां क्वेश्चन है, विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा चौदह जून को, यानी कि अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, पश्चिम दिशा में अरब सागर की ओर न बहने वाली नदी कौन सी है?
दोस्तों, पश्चिम दिशा में अरब सागर की ओर न बहने वाली नदी कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कावेरी, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बीसवां क्वेश्चन है, सिंध नदी का उद्गम होता है। तो दोस्तों ये होता है कैलाश पर्वतमाला से, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए इक्कीसवां क्वेश्चन है, तिब्बत में सांगपो कहला कहलाने वाली नदी कौन सी है? तो तिब्बत में दोस्तों सांगपो कहलाने वाली नदी कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा आपका ब्रह्मपुत्र, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? मेरे प्यारे दोस्तों हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो राइट आंसर इज पानी बनेगा, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, चिंतावान उपन्यास हाफ ऑफ वाइट आई से क्या के लेखक कौन है? तो तेईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनिल मेनन, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, सर्च लाइट का परावर्तक कौन सा है? अवतल दर्पण दोस्तों राइट आंसर रहेगा। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, न्यूटन के किस गतिकी नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? तो राइट आंसर इज द्वितीय गतिकी नियम। पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रुधिर वर्ग के रुधिर प्लाज्मा में आ, कोई एंटीबॉडी नहीं होती है? दोस्तों right answer is A B, यानी कि छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, ट्रैफिक को नियंत्रित करने के लिए रोबोट का उपयोग करने वाले भारत के पहले शहर का नाम बताइए।
सत्ताईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा इंदौर, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, अब आप लोग बताएंगे कि 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं, ठीक है। साथ ही साथ बताएगा कि राम सेतु निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन भी है इस वीडियो का, तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Only top study app download नहीं किया तो ऐप डाउनलोड करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा ऐप को। इसके बाद में Current Affairs की PDF और यूट्यूब फ्री PDF आपको यहाँ से मिलना स्टार्ट हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF का ऑफर डे जो 2 दिन के लिए बढ़ाया गया था वो भी समाप्त हो गया है। अब ये PDF आपको कल से मिलना स्टार्ट हो जाएगी। पाँच सौ रुपये की PDF जो आज डेढ़ सौ रुपये में मिल रही है आपको, ये मिलेगी कल से दो सौ रुपये में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप ये सारी PDF को मात्र डेढ़ सौ रुपये में आज प्राप्त कर पाएंगे, जिसमें Current Affairs 2022 और 23 भी इंक्लूड है। तो ये टोटल मिला के 8000 के करीब क्वेश्चन आंसर्स बन जाते हैं। तो ये मात्र डेढ़ सौ रुपये में आज मिल रहा है, कल दो सौ रुपये में मिलेगा। तो आपको जो बेनिफिट लगे, आज लेने में लगे या कल लेने में लगे, आप वैसे ले लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है, इस पर भी मैसेज कर सकते हैं। सिर्फ मैसेज करना है एक कि सर मास्टर PDF का लिंक भेजिए, और कुछ भी मैसेज नहीं करना, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।